नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका cg job 2.0 पर। तो दोस्तों, आज का यहाँ पर रिक्रूटमेंट है कार्यालय आयुर्वेद विभाग द्वारा यहाँ पर विभिन्न पदों की, जिसमें कि चतुर्थ श्रेणी पदों की वेकेंसी आप यहाँ पर आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो वीडियो पर जो है लास्ट तक जरूर से बने रहिए दोस्तों, जिसमें महिला और पुरुष कैंडिडेट के लिए आपको वैकेंसी देखने को मिलने वाला है। ठीक है, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और यहाँ पर देखते हैं। तो जैसा कि आपके स्क्रीन में भी शो हो रहा है दोस्तों, सबसे पहले जो पोस्ट है आयुर्वेद महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता की वेकेंसी है, जिसको दाई बोला जाता है। ठीक है, उसके बाद है औषधालय सेवक की वेकेंसी है, जिसमें कि आपको पाँच पोस्ट इसमें देखने को मिलेगा। आयुर्वेद महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता के लिए आठ पोस्ट यहाँ पर रिक्त है और रसोईया के लिए जो है एक पोस्ट इसमें रिक्त है दोस्तों, जिसमें कि देख सकते हैं कैटेगरी वाइज आपको इसमें जो है पोस्ट संख्या देखने को मिल जाएगा। ठीक है, बात करें इसमें वेतन मैट्रिक्स लेवल, तो जैसा कि आप देख रहे हैं महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता के लिए बात करें तो आपको जो है अट्ठारह हज़ार तक सैलरी देखने को मिलेगा। औषधालय सेवक के लिए बात करें तो पंद्रह हज़ार छः सौ रुपया सैलरी इसमें रहने वाला है। रसोईया के लिए भी पंद्रह हज़ार छः सौ इसमें आपको सैलरी देखने को मिलेगा दोस्तों। अब शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो इसमें जो है महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता के लिए जो है दसवीं कक्षा उत्तीर्ण यहाँ पर मांगा गया है। साथ में शासन से मान्यता प्राप्त प्रशिक्षण केंद्र से महिला आयुर्वेद स्वास्थ्य कार्यकर्ता का न्यूनतम एक वर्ष का जो है प्रशिक्षण प्राप्त इसमें होना जरूरी है दोस्तों। औषधालय सेवक के लिए बात करें और रसोईया के लिए तो दोनों में सेम योग्यता कक्षा आठवीं उत्तीर्ण इन दोनों में जो है योग्यता मांगा गया है दोस्तों। ठीक है, आयु सीमा की बात करें तो जो है एक पाँच दो हज़ार तेईस की स्थिति में जो है न्यूनतम अट्ठारह वर्ष और जो है पैंतीस वर्ष से कम यहाँ पर नहीं होना चाहिए, परंतु जो छत्तीसगढ़ के मूल निवासी कैंडिडेट है उनको जो है पाँच वर्ष का छूट इसमें देखने को मिलने वाला है। ठीक है, तो देख सकते हैं अधिकतम जो है आयु सीमा पैंतालीस वर्ष इसमें दिया गया है दोस्तों। और इसमें हम देखते हैं कि आपको आवेदन किस प्रकार से और कहाँ पर करना है। तो आवेदन आपको जो है पंजीकृत डाक के माध्यम से करना होगा। आवेदन का प्रारूप इसमें दिया गया है एप्लीकेशन फॉर्मेट, तो उस फॉर्मेट को आपको अच्छे से फिलअप करना है और पंजीकृत डाक के माध्यम से, जिसमें कि स्पीड पोस्ट है या फिर कुरियर द्वारा आपको यहाँ पर भेजना होगा। कहाँ भेजना है तो देख सकते हैं, पता दिया गया है कार्यालय जिला आयुर्वेद अधिकारी कुम्हारपारा मड़िया चौक जगदलपुर जिला बस्तर, पिन कोड दिया गया है उनचास चार हज़ार एक के पते पर जो है आपको यहाँ पर भेजना होगा। कब तक भेजना है तो आवेदन दिनांक देख सकते हैं बीस जुलाई तक इसमें आपको जो है पंजीकृत डाक से आवेदन करना होगा। ठीक है, विलंब से अगर आप सेंड करते हैं तो वो जो है एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। आवेदन का प्रारूप आपको इस पीडीएफ के जो अंत में मिल जाएगा दोस्तों। ठीक है, तो देख सकते हैं आवेदन पत्र निर्धारित प्रारूप में ही जो है आपको प्रस्तुत करना होगा। ठीक है, तो अर्हताकारी परीक्षा में पूर्णांक प्राप्तांक की जगह ग्रेड पद्धति से अगर मूल्यांकन किया गया है तो जिस संस्था से या फिर स्कूल से आपने परीक्षा उत्तीर्ण किया है उनके प्रमुख से उक्त ग्रेड पूर्णांक प्राप्तांक एवं प्रतिशत में परिवर्तित कर प्रमाण पत्र की सत्यापित प्रतिलिपि यानी कि सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी जो है आप उसमें प्रस्तुत करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो आवेदन पत्र के लिफाफे पर जो है विज्ञापन का मांग, आवेदित पद का नाम बड़े स्पष्ट अक्षरों में आपको जो है रेखांकित यानी कि अंडरलाइन करना होगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो महत्वपूर्ण जानकारी आप यहाँ से अवलोकन कर सकते हैं। ये रहा आवेदन का प्रारूप, जिसमें कि आपको सेल्फ अटेस्टेड फ़ोटो इसमें चिपकाना होगा। ठीक है, और यहाँ पर जो भी बायोडाटा मांगा गया है उसको आपको प्रोवाइड करा देना है। ठीक है, शैक्षणिक योग्यता संबंधी जानकारी और सभी डॉक्यूमेंट आपके क्वालिफिकेशन, जाति निवास, रोजगार पंजीयन वगैरह अटैच करके नियत स्थान पर आपको सेंड कर देना होगा। ठीक है दोस्तों, तो देख सकते हैं ये रहा इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से आप इसको डाउनलोड करके अवलोकन कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो अभी भी कोई डाउट है तो कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद दोस्तों।